Akashwani Bhopal से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। भारी वर्षा और बाढ़ से हुए नुकसान के लिए केंद्र से छह हजार छह सौ इक्कीस करोड़ रुपए की सहायता की मांग, केंद्रीय दल के साथ बैठक में दिया नुकसान का ब्यौरा। निवेशकों का सम्मेलन मैग्निफिसेंट एमपी की तैयारियाँ पूरी, मुख्यमंत्री Kamalnath आज प्रमुख उद्योगपतियों से मुलाकात करेंगे। प्रदेश में शासकीय स्कूलों में अभिभावकों की भागीदारी के लिए उन्नीस अक्टूबर को पालक शिक्षक बैठक होगी। और सागर में केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय का दसवां राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव शुरू। अब समाचार विस्तार से। राज्य सरकार ने प्रदेश में भारी वर्षा और बाढ़ से हुए नुकसान के लिए केंद्र सरकार से छह हजार छह सौ इक्कीस करोड़ रुपए की सहायता उपलब्ध कराने का आग्रह किया है। मुख्य सचिव एस आर मोहंती की अध्यक्षता में कल नुकसान का जायजा लेने आए केंद्रीय दल की बैठक में राज्य की ओर से नुकसान के ब्यौरे की जानकारी दी गई, जिसमें बताया गया कि प्रदेश के 40 जिलों में 60 लाख हेक्टेयर से अधिक रकबे पर फसलें और 55 लाख से ज्यादा किसान प्रभावित हुए हैं। ग्यारह हजार किलोमीटर सड़कें क्षतिग्रस्त हुई हैं। केंद्रीय दल को बताया गया है कि अठारह हजार छह सौ बिजली के खंभे और ट्रांसफार्मर के साथ ही एक लाख से ज्यादा मकानों को भारी वर्षा और बाढ़ में नुकसान हुआ है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के संयुक्त सचिव एस के शाही के नेतृत्व में आए केंद्रीय दल ने प्रदेश के पंद्रह जिलों का भ्रमण करने के बाद राज्य सरकार के अधिकारियों से बैठक में चर्चा की। इसमें बताया गया है कि प्रदेश में बारिश के मौसम में सामान्य से तैंतालीस फीसदी ज्यादा वर्षा रिकॉर्ड की गई है और बीस जिले अतिवृष्टि से प्रभावित हुए हैं। प्रदेश में भारी वर्षा और बाढ़ से फसलों को हुए नुकसान के आकलन के लिए अंतर मंत्रालयीन केंद्रीय दल ने कल प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन से मुलाकात की। राज्यपाल ने इस मौके पर कहा कि प्रदेश के अतिवृष्टि पीड़ित किसान और गरीब के प्रति संवेदनशील दृष्टि के साथ नुकसान का आकलन किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारी बारिश से सोयाबीन और अन्य फसलों को काफी नुकसान पहुँचने की सूचनाएँ मिल रही हैं। श्री टंडन ने खेती को हुए नुकसान से ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने को लेकर चिंता जाहिर की। उन्होंने उम्मीद जताई है कि केंद्रीय दल फसल नुकसान का व्यवहारिक और उदार आकलन करेगा, जिससे किसानों को उचित राहत मिल सकेगी। प्रदेश में निवेश को बढ़ावा देने के लिए Indore में मैग्निफिसेंट एमपी सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है। दो दिवसीय सम्मेलन की तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। मुख्यमंत्री Kamalnath आज प्रदेश के प्रमुख उद्योगपतियों से मुलाकात करेंगे। सम्मेलन के लिए निवेश के अन्य प्रस्तावों के अतिरिक्त पाँच देशों की कंपनियों के चार हजार तीन सौ पचासी करोड़ के निवेश प्रस्ताव भी विचाराधीन हैं।
इनमें इजराइल की दो कंपनियाँ शामिल हैं। इनके अलावा ब्राजील, जापान, नार्वे और अमेरिका की कंपनियों के निवेश प्रस्ताव भी हैं। वहीं इस मौके पर आयोजित की जाने वाली प्रदर्शनी में राज्य में नवीन और नवकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में चल रहे कार्य की झलक भी मिलेगी। इस प्रदर्शनी में राज्य में क्रियान्वित सौर ऊर्जा परियोजनाओं को विस्तार से बताया गया है। इनमें रीवा की अल्ट्रा मेगा सोलर परियोजना, किसानों के लिए सोलर पंप योजना और रूफटॉप सोलर प्लांट भी शामिल हैं। प्रदेश में पन बिजली और पवन ऊर्जा के उत्पादन के प्रयासों को भी प्रदर्शनी में दिखाया गया है। जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने लड़कियों के लिए फेसबुक कार्यक्रम गोल यानी गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स के दूसरे चरण की घोषणा की है। इसका उद्देश्य देश की जनजातीय लड़कियों को अपने समुदाय में ग्रामीण स्तर पर डिजिटल युवा विशेषज्ञता हासिल करने के लिए प्रोत्साहित और प्रेरित करना है। गोल वंचित युवा जनजातीय महिलाओं को व्यापार, फैशन और डिजिटल तथा अन्य जीवनशैली सीखने की कला के क्षेत्रों में वरिष्ठ विशेषज्ञों के साथ जोड़ता है। इस कार्यक्रम के दूसरे चरण में जनजातीय कार्य मंत्रालय और फेसबुक एक साथ जनजातीय बहुल जिलों में पांच हजार युवा महिलाओं को डिजिटल रूप से शिक्षित करेंगे। कार्यक्रम का पहला चरण इस साल मार्च में शुरू हो गया था। कल नई दिल्ली में कार्यक्रम के अगले चरण की शुरुआत के अवसर पर श्री मुंडा ने कहा कि इस कार्यक्रम से आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछड़ी युवा महिलाओं को सफलता का मार्गदर्शन मिलेगा। ये समाचार आप Akashwani Bhopal से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNews Bhopal पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIRNews ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं। समाचारों में एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश के शासकीय विद्यालयों में अभिभावकों की भागीदारी सुनिश्चित करने की दृष्टि से 19 अक्टूबर को लगभग एक लाख बीस हजार शालाओं में पालक शिक्षक बैठक होगी। इनमें सहभागिता के लिए नब्बे लाख से अधिक विद्यार्थियों के अभिभावकों को आमंत्रित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य अभिभावकों को उनके बच्चों के शैक्षणिक स्तर की जानकारी प्रदान करना, शाला के अकादमिक मुद्दों की जानकारी देना, सुझाव प्राप्त करना और विद्यार्थियों को प्रेरित कर उनके शैक्षिक स्तर में सुधार के लिए अभिभावकों को जागरूक करना है। मुख्यतः विद्यार्थी की त्रैमासिक परीक्षा दक्षता उन्नयन की कॉपियाँ अभिभावकों को दिखाई जाएँगी। मुख्यमंत्री Kamalnath ने कहा है कि उनकी प्राथमिकता प्रदेश को ऐसी दिशा और दृष्टि देना है जिससे राज्य का हर तबका लाभान्वित हो। उन्होंने कल Bhopal में व्यवसाय जगत के लोगों को सम्मानित करने के लिए आयोजित समारोह में कहा कि राज्य में संसाधनों की कमी नहीं है, जरूरत इनके सही इस्तेमाल की है। श्री नाथ ने कहा कि पिछले दस महीने में सरकार ने अपनी नीयत और नीति से यह बता दिया है कि हमारा लक्ष्य विकास है, जिससे किसानों को वाजिब दाम और नौजवानों को काम मिले। मुख्यमंत्री ने कहा कि खेती के क्षेत्र को मजबूत बनाने और किसानों की आय में वृद्धि करना हमारी प्राथमिकता है।
उन्होंने कहा कि उत्पादन का सही उपयोग करने की चुनौती हमारे सामने है, जिससे किसानों को अधिक फायदा मिले। मंदी के दौर के संबंध में श्री नाथ ने कहा कि आर्थिक नीतियों में व्यापक सुधार लाना होगा। मौजूदा हालात के लिए उन्होंने गलत दिशा में लिए गए फैसलों को जिम्मेदार बताया। देश भर के क्षेत्रीय कलाकारों के समागम के साथ कल सागर में दसवां राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव आरंभ हो गया। सागर के सांसद राजबहादुर सिंह ने इसका उद्घाटन करते हुए कहा कि लोक कलाओं से रची बसी बुंदेलखंड की धरती पर लोक संस्कृति एक बार फिर जीवंत हो उठी है। उन्होंने इस आयोजन के लिए केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल के प्रति आभार व्यक्त किया। केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा आयोजित इस महोत्सव में लोक कलाकारों ने प्रस्तुति दी। क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र के कलाकारों ने भी पूरे देश की संस्कृति के संबंध में परिचित कराया। दो दिवसीय इस आयोजन के अंतर्गत हस्तकला और शिल्प मेला भी लगाया गया है। Indore के पास महू स्थित सेना भर्ती कार्यालय द्वारा सैनिकों की भर्ती रैली का आयोजन 20 से 30 नवंबर तक उज्जैन में किया जाएगा। भर्ती रैली में हिस्सा लेने के लिए युवाओं को 4 नवंबर तक ऑनलाइन पंजीयन होगा। ये रैली सैनिक जनरल ड्यूटी, सैनिक तकनीकी, सैनिक क्लर्क, स्टोर कीपर तकनीकी, सैनिक नर्सिंग असिस्टेंट, सैनिक ट्रेड्समैन, हवलदार, जूनियर कमीशन ऑफिसर, हवलदार शिक्षा के पदों पर आयोजित की गई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। कटनी में 25 अक्टूबर को राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस के मौके पर 22 से 25 अक्टूबर तक आयुर्वेद के प्रचार के लिए विभिन्न कार्यक्रम, संगोष्ठी और गतिविधियाँ आयोजित की जाएँगी। खंडवा नगर निगम क्षेत्र में डेंगू और मलेरिया की रोकथाम के लिए अभियान चलाया जा रहा है। लार्वा की जाँच के दौरान लापरवाही पाए जाने पर तीन स्कूलों पर जुर्माने की कार्रवाई की गई। बच्चों के प्रति अपराधों की रोकथाम संबंधी पॉक्सो एक्ट और अन्य गंभीर अपराधों के संबंध में छतरपुर में कल पुलिस बल का जिला स्तरीय प्रशिक्षण कार्यक्रम हुआ, जिसमें पचास निरीक्षकों और उप निरीक्षकों ने भागीदारी की। Indore में आयोजित राज्य स्तरीय कबड्डी स्पर्धा के जूनियर बालिका वर्ग में क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र Bhopal की टीम विजेता रही। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। भारी वर्षा और बाढ़ से हुए नुकसान के लिए केंद्र से छह हजार छह सौ इक्कीस करोड़ रुपए की सहायता की मांग, केंद्रीय दल के साथ बैठक में दिया नुकसान का ब्यौरा। निवेशकों का सम्मेलन मैग्निफिसेंट एमपी की तैयारियाँ पूरी, मुख्यमंत्री Kamalnath आज प्रमुख उद्योगपतियों से मुलाकात करेंगे। प्रदेश में शासकीय स्कूलों में अभिभावकों की भागीदारी के लिए 19 अक्टूबर को पालक शिक्षक बैठक होगी। और सागर में केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय का दसवां राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव शुरू। इस बुलेटिन में इतना ही। Akashwani Bhopal से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर। नमस्कार।